दोस्तों, Python की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक प्रोग्राम बना के दिखाऊंगा जिसके अंदर हम लोग ये चेक करेंगे कि यूजर हमें एक ईयर प्रोवाइड करेगा और हमें ये चेक करना है, हमारा प्रोग्राम बदले में ये बताएगा कि ये जो पर्टिकुलर ईयर है वो Leap year है या नहीं है। अब ये Leap year क्या होते हैं उसके डिटेल्स को हम बहुत ध्यान से समझेंगे। थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों ही मैं आपको बहुत डीप में समझाने वाला हूं। So without wasting any time directly jump करते हैं हम लोग प्रैक्टिकल की तरफ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऑलराइट, सो इससे पहले कि हम इसके कोड को करें, हमें यह समझना पड़ेगा कि आखिर Leap year होता क्या है। ठीक है, अब देखिए, जिस भी ईयर में, जिस भी साल में फरवरी में 29 डेज आते हैं ना, वो ईयर जितने जो भी वो ईयर है वो Leap year कहलाएगा। लेकिन इसका कुछ फॉर्मूला है, क्योंकि प्रोग्रामिंग में तो अपने आप कुछ होने से रहा, इतना आप आज तक समझ चुके होंगे। जो भी करना है आपको खुद से कोड करके कंप्यूटर से करवाना पड़ता है। ठीक है, और Python के इंटरप्रेटर के पास भी ऐसा कुछ है नहीं बनाओ बनाया इनबिल्ड कोई मेथड या फंक्शन जिससे या मॉड्यूल जिससे आपका आंसर Leap year का आ जाए। अब यहां पे कुछ लॉजिक्स होते हैं, वो लॉजिक क्या है? यहां पे बेसिकली क्या होता है, हमारे पास एक ईयर गिवन होता है। लेटेस्ट से अगर यहां पे मेरे पास ईयर है 1980, तो ये एक Leap year है। ठीक है, अब कैसे आया ये लीप मैं आपको बताता हूं थोड़ी देर के अंदर। ये एक Leap year है। बात करें अगर हम यहां पे 1600 की, ये भी एक Leap year है। सेम हमारा 2000 भी एक Leap year था। ठीक है, और जो 2020 चल रहा है हमारा, इवन ये भी एक Leap year है। अब क्या लॉजिक है इसका, कैसे काउंट होता है? देखिए, इसमें बहुत सारे अलग-अलग कंपैरिजंस और कंडीशंस पे हमें काम करना पड़ता है, क्योंकि अगर सिर्फ एक कंडीशन को लेके चलते हैं ना तो आंसर हमारा गलत हो जाता है। आप 1980 को इग्नोर मारे और बाकी के तीन कंडीशंस पे आप ध्यान दें। फिलहाल मैं आपको बताता हूं फिर कैसे हमारा एक लॉजिक गलत हो जाएगा। यहां पे दो तीन कंडीशंस हमें चेक करनी होती है, जिसमें से एक है सेंचुरी ईयर। ठीक है, अब सेंचुरी ईयर क्या होते हैं? बेसिकली जो आपको कुछ ऐसे फॉर्म दे, इसको भी इग्नोर मारे आप लास्ट वाले को, बेसिकली आप दो को कंपैरिजन करें, जैसे 1600, 1700, 1800, 1900, 2000। सिमिलरली 2000 की सीरीज चल रही है अभी, इन फ्यूचर 3000 की सीरीज होगी। ठीक है, ये कहलाते हैं आपके सेंचुरी ईयर्स, जहां 100 साल पूरे हो चुके होते हैं।
इट कैन बी 2100, लेकिन अगर मैं इन दोनों को कंपेयर करूं तो ये Leap year है। बट अगर मैं 100 से ही कंपेयर करने बैठ जाऊं, बेसिकली हमें क्या करना होता है, यूजर से एक ईयर लेना होता है और लेट अस से ईयर है हमारा 2000, ठीक है, यूजर ने हमें बोला 2000, तो हमें क्या करना होता है, इसे हमें डिवाइड करना होता है। डिवाइड करके हमें यह चेक करना पड़ता है कि अगर हम इसको डिवाइड कर रहे हैं 100 से और जो रिजल्ट है हमारा अगर वो जीरो के इक्वल आ जा रहा है, ठीक, अगर हम इसको मॉड करें और रिमाइंडर जीरो बचता है तो ये एक Leap year है। लेट्स से इसको हम डायरेक्टली डिवाइड करके देखते हैं। यहाँ पे मेरा ईयर रख दिया मैंने 2000 और यहाँ पे आ गया हमारा 100, 100 टू ज़ा 200 और इसको आप जीरो उतारे जो मर्जी करें, लेकिन मुझे पता है 20 टाइम्स बड़े आराम से मल्टीप्लाई होके ये 2000 फॉर्म करेगा और रिमाइंडर आ जाएगा हमारे पास फाइनली जीरो। तो ये तो ठीक है, इस केस में बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन हर केस में नहीं। 1600 में भी ठीक है, ये काम कर जाएगा। लेकिन अगर जो हमारा ईयर हो 2100, ठीक है, तो ये एक सेंचुरी ईयर है but not a leap year. क्यों नहीं है अभी हम देखते हैं। अगर मैं इस 2100 को डिवाइड करूं 100 से, सेंचुरी से, तो 121 जा 2100, ठीक है, तो ये आपका जीरो फॉर्म कर रहा है। बट स्टिल जीरो होने के बाद भी ये एक Leap year नहीं कहलाएगा। 2021 की जो सीरीज है ना, नॉट 2021, uh, 21,000 की जो सीरीज है, ये आपका Leap year नहीं कह, नॉट 21,000, uh, 2100, ये Leap year नहीं कहलाएगा। अब सिंगल से आप बात नहीं बनेगी, सेंचुरी ईयर ही एक लॉजिक नहीं है, ठीक है। इसके पीछे और भी लॉजिक हमें देखना होता है और उनके ऊपर भी हमें काम करना होता है, तब जाके ही हम एक ईयर को लीप या फिर Leap year नहीं है कह सकते हैं। अब यहां पे पहला कंडीशन क्या होता है हमारा सेंचुरी ईयर का, दूसरा कंडीशन होता है हमारा, हमें क्वाड्रो के अकॉर्डिंग भी चेक करना होता है, क्वार्टर, ठीक है, हमें क्वार्टर के अकॉर्डिंग भी चेक करना होता है। क्वार्टर क्या होता है, 4 साल को एक क्वार्टर कहते हैं, किसी भी चार चीजों को हम बेसिकली एक क्वार्टर कहते हैं, ठीक है। अब यहां पे अगर जो ईयर है 2000, क्वार्टर में क्या करना होता है, हमें इसको 400 से डिवाइड करना होता है। नॉट ओनली डिवाइड, मॉड्यूलस, हमें बेसिकली रिमाइंडर से मतलब है। तो अगर मैं इस 2000 को यहां पे रखूं और इसको मैं डिवाइड करूं 400 से, तो क्या होगा, तो यहां पे होगा फोर फाइव जा ट्वेंटी, ठीक है, और आपके ये दो जीरो, देख पा रहे हो? अगर मैं इवन कैलकुलेटर भी आपको ओपन करके दिखाऊं और यहाँ पे मैंने सिंपली वैल्यू दिया इसको 2000 और यहाँ पे मैं कहता हूं डिवाइडेड बाय 400, तो कहता 5, तो 5 से डिवाइड तो हो गया और नीचे रिमाइंडर कितना है हमारे पास 0। तो ये एक Leap year है, ये सेंचुरी से भी डिवाइड हो रहा है, एट द सेम टाइम ये 400 से भी डिवाइड हो रहा है, ठीक है। तो ये कुछ लॉजिक हो जाता है हमारा। सिमिलरली अगर मैं बात करूं यहां पे 2100 की, तो वहां पे लॉजिक फिट नहीं बैठता, सिर्फ एक लॉजिक फिट बैठ रहा है हमारा। वो क्या है? देखिए सेंचुरी के केस में आपका ये नहीं कह सकते आपकी डायरेक्ट आपका Leap year है, अगर वो 100 से डिवाइड हो गया तो नो, ऐसा नहीं है, वो 400 से भी होना चाहिए, उसको एक क्वार्टर पूरा करना है। सिमिलरली जो हमारा ईयर था 2100, मैंने आपको कहा कि ये एक Leap year नहीं है, ये सेंचुरी से तो डिवाइड हो रहा है बट ये क्वार्टर से डिवाइड नहीं हो रहा। कैसे, अभी देखते हैं हम। यहां पे मैंने लिखा 400, 100 से तो मैं आपको पहले ही करके दिखा चुका हूं, और यहां पे आएगा हमारा 4 5 जा, कितना आएगा ये हमारा 2000, ठीक है। अब रिमाइंडर कितना बच जाएगा हमारे पास 100। अगेन इसको अगर हम डिवाइड करते हैं तो पॉसिबल ही नहीं है ना, यहाँ पे 400 है और यहाँ पे 100 है, हमें पॉइंट के वैल्यूज पे नहीं जाना है, डेसिमल पे नहीं जाना है, तो ये 400 से डिवाइड नहीं हुआ, भले ही ये एक सेंचुरी ईयर है बट 400 से डिवाइड नहीं हुआ तो ये एक Leap year नहीं है, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूं यहां पे लेट अस से 2004 का एक ईयर है हमारे पास 2004। अब इसमें भी एक पंगा आ गया, ये ना तो एक सेंचुरी ईयर है और ना ही ये 400 से डिवाइड हो सकता है, सीधी सी बात है, बिना पॉइंट के तो ये दोनों में से किसी से भी डिवाइड नहीं होगा, लेकिन ये Leap year है। कैसे है मैं आपको डायरेक्टली कैलेंडर में चेक कराऊंगा और फिर हम प्रोग्राम करेंगे। ये एक Leap year है। तीसरा कॉन्सेप्ट हमारा एक और होता है जिसके अकॉर्डिंग हमें कंडीशन चेक करना होता है कि अगर वो 4 से भी डिवाइड हो जाता है तो भी वो Leap year कहलाएगा। लेट्स से यहां पे अगर मैं बाहर रखता हूं 4 तो क्या आएगा, 4 5 जा कितना बन जाएगा हमारा ये 20, और यहां पे कितना बचेगा हमारा 0 4, ठीक है। आप चेक कर पा रहे हो 4 5 जा 20, लेट्स मेक इट 4 50 जा कितना बन जाएगा हमारा 200, तो नीचे एलिमिनेट होके क्या बचेगा हमारे पास 4, 4 1 जा 4 और रिमाइंडर आएगा हमारे पास 0। एक बार क्रॉस चेक करके इसको वेरीफाई कर लेते हैं क्योंकि मुझे ये आंसर थोड़ा सा अजीब लग रहा है 501, बट होना तो ये सही चाहिए, 2004 डिवाइडेड बाय 4, ठीक है, 501 हमारा आंसर आ रहा है और रिमाइंडर हमारा 0 है। तो ना तो ये एक सेंचुरी ईयर था, ना ही ये एक क्वार्टर फॉर्म कर रहा था, बट ये जो है ये 4 से डिवाइड हो रहा था। क्वार्टर मैंने इसलिए लिख दिया क्योंकि एक्चुअली वो 4 का होता है, ठीक है।
तो ये तीन लॉजिक्स के ऊपर हमें काम करना होता है। जरूरी नहीं है कि सेंचुरी है तो वो हमारा Leap year ही कहलाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे Leap year के लॉजिक क्या होते हैं। तो बेसिकली ऐसे ईयर नॉर्मल क्या होता है, हमारे जितने भी ईयर्स होते हैं ना, जो एक साल होता है उसके अंदर 365 डेज होता है, ठीक है। लेकिन जो Leap year होता है ना उसमें आपका 366 डेज होता है। तो ये आपका 366 डेज होता है। दैट्स वाई वो जो एक दिन एक्स्ट्रा होता है ना वो हमारा फरवरी में जुड़ जाता है, ठीक है। अब एक दिन एक्स्ट्रा कहां से आ गया? तो बेसिकली जो हमारे नॉर्मल ईयर्स होते हैं ना, जो हमारे नॉर्मल एक साल होते हैं उसके अंदर 365 डेज नहीं होते, 365 एंड 1/4 डे होता है, ठीक है, एक चौथाई। It's can, it can be up to let's say 365.25, कुछ आवर्स एक्स्ट्रा होते हैं। अब 24 आवर्स होता है तो आप इसको इमेजिन कर रहे हो 6, क्योंकि 6 और 6 को अगर आप 4 से डिवाइड करोगे तो 6 6 12, 6 6 18, 6 6 24, 6 6 12, 18 एंड 24। बट एक्चुअली ये क्वार्टर से हल्का सा ज्यादा होता है, नॉट ओनली 25, थोड़ा सा ज्यादा होता है। अब जब 4 ईयर यानी कि 4 साल के point two five, two five, two five मिल जाते हैं ना, तो आप देख सकते हो ये जो है 0.25 को अगर आप ऐड करते हो ना तो एक्चुअली ये मैं मिनट्स की बात नहीं कर रहा यहाँ पे, ठीक है, मैं मिनट्स की बात नहीं कर रहा हूं, मैं आधे दिन की बात कर रहा हूं, आधे से आधा दिन, 1/4। तो 1/4 को अगर हम 4 बार जोड़ते हो तो एक कंप्लीट डे फॉर्म करता है, और वही डे जो होता है हमारा Leap year में फैब के महीने में जुड़ जाता है, फरवरी के महीने में, ठीक है। और वो एक्चुअली वो जो एक हमारा डे होता है ना वो एक दिन से एक्स्ट्रा होता है। तो ये 366 डेज नहीं होता, ये भी अप्रोक्सीमेटली 366.2 की सीरीज में जाता है, 25 या जो भी है, जैसा कि मैंने कहा थोड़ा सा ज्यादा होता है। लेकिन आप पॉइंट के बाद इसको कंसीडर ना ही करें, वरना आप बोलोगे कि अगली बार तो फिर 3 बार में ही Leap year हो जाएगा, उसको आप इग्नोर मारे, ठीक है। तो हमें इन कंडीशंस के ऊपर काम करना है। अब यहां पे मैं आ गया अपने प्रोग्राम के अंदर, और प्रोग्राम में मैंने एक फाइल ऑलरेडी डेस्कटॉप पे सेव कर रखा है, leap underscore year underscore program. अब जनरली मैं अपने टर्मिनल से रन करता हूं डेस्कटॉप का लोकेशन दे करके, है ना, लेकिन कई लोगों को आता है पाथ का एक एरर आ जाता है। अब उन केस में क्या करें, आप टर्मिनल से रन ना करें, आप ऊपर जाए, रन पे जाए और आप डायरेक्ट रन विदाउट डिबगिंग कर सकते हैं, ठीक है, या स्टार्ट डिबगिंग। लेकिन आप डायरेक्टली इसको रन करें, यहां से कुछ सेकंड्स के अंदर आपका फाइल रन हो जाएगा जिस मर्जी लोकेशन पे हो वो। तो यहां पे मैं आ गया और यहां पे मैंने यूजर से एक ईयर इनपुट कराना है, ध्यान दें इंटीजर में ही इनपुट कराना है। तो मैंने कहा ईयर इंटीजर में क्या होगा हमारे पास, इनपुट कर, क्या इनपुट कर, मैंने उसको कहा एक message, enter a year to check it's leap year और नॉट, ठीक है।
यहाँ पे आया, अब यूजर ने मेरे को ईयर बता दिया, मुझे कंडीशंस चेक करने हैं कि अगर वो 400 से डिवाइड हो जाता है तो यानी कि इफ लगेगा, इफ जो यूजर ने अभी अभी ईयर बताया, अगर मैं उसको मॉड करूं, मॉड्यूलस के ऊपर मेरा सेपरेट लेक्चर है, आप बहुत डीप में समझ सकते हैं Python की प्लेलिस्ट से। अगर मैं उसको मॉड करूं 400 से, if year mod 400 equals to equals to zero, और अगर रिमाइंडर 0 आ जाता है तो क्या करे, तो प्रिंट करे। क्या प्रिंट करे, Leap year. लेकिन सिर्फ इतना करने से बात नहीं बनेगी, बट मैं स्टिल इसको रन कर रहा हूं। मैंने यहां पे लिख दिया python leap year dot P Y, मैंने इसको प्रोवाइड किया 2000, कहता Leap year, लेकिन हर केस में ऐसा नहीं हो सकता ना, सीधी सी बात है, जैसा कि मैंने आपको कहा हर केस में ये नहीं चलेगा। हमें और भी कंडीशंस के ऊपर काम करना है, जैसे कि 2004 भी है, लेकिन ये कुछ नहीं रिजल्ट देगा, सॉरी क्यों ये कुछ भी रिजल्ट नहीं देगा क्योंकि मैंने एक्चुअली उस कंडीशन के ऊपर अभी काम भी नहीं किया है। देख रहे हो, टू हंड्रेड के ऊपर भी नहीं चला। खैर हमें थोड़ा ऊपर ही वैल्यूज को पिक करना है, तो यहां पे मैं इसको क्लियर कर रहा हूं और यहां पे मैं क्या कहता हूं कि अगर जो नंबर है ईयर, अगर वो 400 से मॉड्यूलस करके जीरो आता है तो Leap year है, एल इफ, आप चाहें तो यहीं पे और लगा के कर दें या एंड लगा के करेंगे तो ज्यादा अच्छी बात है, बट कई केसेस में नॉट एंड या आप और के साथ काम करेंगे और बीच में एक एंड का टर्म जुड़ेगा। डेट्स वाई मैं कंफ्यूजन नहीं कर रहा हूं, मैं डायरेक्टली एक सेपरेट पे काम कर रहा हूं। मैंने कहा अगर जो ईयर है हमारा उसको अगर मैं ईयर को मॉड करूं, किससे मॉड करूं, 100 से, और रिजल्ट आए equal to equal to zero, ठीक, तो भी ये एक Leap year है। लेकिन यहां पे कुछ लॉजिक्स हमारे बिगड़ जाएंगे। वो क्या चीज है, अगर मैं इसको यहां पे प्रिंट करता हूं और यहां पे मैं लिख देता हूं Leap year. चलिए सबसे पहले हम एक एल्स की कंडीशन भी बना ही लेते हैं साथ साथ। मैंने कहा एल्स, बाकी जो बच गए प्रिंट कर not a leap year, not a leap year. Save किया मैंने यहां पे और कंडीशन मैंने बना दी सेंचुरी के साथ भी। अब अगर मैं मेरे फाइल को रन करूं तो यहां पे अगर आप चेक करो तो मैंने कहा इसको 2000, तो कहता Leap year है। अब अगर मैं इसको 2100 भी दे दूंगा ना तो ये Leap year बोल देगा, जो कि गलत हो गया एक्चुअली। 2100 Leap year नहीं है। और अगर मैं इसको अब 2004 प्रोवाइड करूं तो कहता नहीं है Leap year. अब गलत हो गए हमारे ये केसेस, तो इसमें मुझे क्या करना पड़ेगा, तो बेसिकली मैंने 400 से चेक किया कि अगर 400 से डिवाइड हो जाता है तो यहाँ पे अगर आप चेक करोगे ना तो मैंने कंडीशंस में कुछ चेंजेस किए हैं। जो हमारा एग्जैक्ट क्वेरी होना चाहिए ना, वो ये है। क्या है वो चीज? अगर ईयर को मॉड्यूलस किया जाए 400 से और वो रिमाइंडर जीरो रिटर्न करता है तो वो एक Leap year है। लेकिन हमें बार बार प्रॉब्लम आ रहा है 2100 का, है ना, जो सेंचुरी ईयर्स हैं। तो उसको सॉल्व करने के लिए बहुत ही एक सिंपल सा लॉजिक है। वो क्या लॉजिक है? लॉजिक ये है कि अगर हम ईयर को मॉड करें चार से और रिमाइंडर आ जाए जीरो, जैसे 2004, 2008, 2020, तो तो वो Leap year है। लेकिन वो Leap year तभी है, इस केस में तभी जंप करना है जब अगर हम ईयर को मॉड कर रहे हैं 100 से और रिमाइंडर जीरो नहीं आ रहा, ठीक है, समथिंग like 2004, 2004 जो है वो ना तो 400 से डिवाइड हो रहा है, जीरो नहीं लेके आएगा रिमाइंडर, और ना ही वो 100 से डिवाइड होकर रिमाइंडर लेके आएगा। तो उस केस में क्या करेगा ये, उस केस में हमें बता देगा कि हाँ ये एक Leap year नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं अब इसको सेव करूं और रन करूं, रन किया मैंने इसको, मेरे फाइल को मैं यहां पे सिंपली रन करता हूं। मैंने कहा 2000, कहता Leap year है। मैंने कहा 2002, अ, 2003, तो कहता Leap year नहीं है। 2004 की बात करें तो कहता Leap year है। और डायरेक्टली जंप करते हैं हम लोग 2000 एंड डायरेक्टली जंप करते हैं 2100 की सीरीज पे, तो कहता Leap year नहीं है। तो वो जो हमारा प्रॉब्लम था ना वो सॉल्व हो गया इस लॉजिक के जरिए। बड़ा ही सिंपल सा प्रोग्राम है, लेकिन मैंने आपको मैक्सिमम कॉम्बिनेशंस बना के दिखाए। यहां पे मैं आता हूं सिंपली कैलेंडर के अंदर और मैं आपको यहां पे 2020 में फैब के मंथ में जाकर के दिखाता हूं। आप चेक कर सकते हो फरवरी के मंथ में 29 डेज है, यानी कि ये भी एक Leap year है। मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट जरूर करें। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.